2007 के गैंगस्टर एक्ट मामले में मुख्तार अंसारी के सांसद भाई अफजाल अंसारी को चार साल की सजा सुनाई गई है। गाजीपुर की MP MLA court ने कृष्णानंद राय हत्याकांड के बाद दर्ज हुए गैंगस्टर एक्ट में यह फैसला सुनाया है। अफजाल अंसारी को चार साल की सजा मिली है और एक लाख रुपए का जुर्माना भी लगा है। afzal ansari यूपी के गाजीपुर से Bahujan Samaj पार्टी के सांसद हैं। इसी मामले में उनके भाई मुख्तार अंसारी को 10 साल की सजा सुनाई गई है। सजा के तुरंत बाद अफजाल अंसारी को हिरासत में ले लिया गया। उन्हें गाजीपुर जेल भेजा गया। पुलिस ने बताया कि अंसारी को जेल तक ले जाने के लिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। इस सजा के बाद जनप्रतिनिधित्व कानून के तहत अफजाल अंसारी की संसद सदस्यता जा सकती है। हालांकि वो 30 दिन के भीतर इस फैसले के खिलाफ हाईकोर्ट में अपील कर सकते हैं। जनप्रतिनिधित्व कानून की धारा आठ भाग तीन के मुताबिक अगर किसी व्यक्ति को किसी अपराध के लिए दोषी ठहराया जाता है और दो साल या उससे ज्यादा की सजा होती है तो वो सजा मिलने वाले दिन से सदन की सदस्यता से अयोग्य माना जाएगा। दो साल के बाद रिहा होने से लेकर अगले छह साल के लिए वो अयोग्य ही रहता है, यानी वो चुनाव भी नहीं लड़ सकता है। अफजाल अंसारी ने 2019 लोकसभा चुनाव में बीजेपी के मनोज सिन्हा को साढ़े पांच लाख वोटों से हराया था। बीजेपी विधायक कृष्णानंद राय की हत्या 29 नवंबर 2005 को हुई थी। कृष्णानंद राय की पत्नी अलका राय ने मऊ के तत्कालीन विधायक मुख्तार अंसारी, उनके भाई और सांसद अफजाल अंसारी के साथ कुख्यात शूटर मुन्ना बजरंगी के खिलाफ हत्या का केस दर्ज करवाया था। जुलाई 2019 में सीबीआई कोर्ट ने दोनों भाइयों को बरी कर दिया था। हत्या के दो साल बाद इसी मामले में मुख्तार और अफजाल के खिलाफ गैंगस्टर एक्ट का भी केस दर्ज हुआ था। गैंग चार्ट में मुख्तार अंसारी पर कृष्णानंद राय मामले के साथ वाराणसी के कोयला व्यापारी नंद किशोर रुंगटा के अपहरण मामले में भी नामजद किया गया। वहीं अफजाल अंसारी के खिलाफ सिर्फ कृष्णानंद राय हत्याकांड में दर्ज एफआईआर के आधार पर गैंगस्टर की कार्रवाई हुई थी। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आपके लिए जानकारी जुटाई थी हमारे साथी साकेत ने। मैंने हारिका यादव। देखते रहिए दी Lallantop. शुक्रिया।